हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है बेपरवाह। समधन जी, आपको कुछ ना कुछ तो निपटारा करना ही होगा। मैं इस तरह अपनी बेटी को इस घर में परेशान होते हुए नहीं देख सकता। सुरेश जी सरला जी के आगे हाथ जोड़कर बोले, भाई साहब, लेकिन इससे पहले तो आपको मुझसे कोई शिकायत नहीं थी। सरला जी थोड़ा उग्र होकर बोली, समधन जी, बहुत सी शिकायतें ऐसी थीं कि जो कभी कही ही नहीं गईं, लेकिन इस बार मैं बिल्कुल भी चुप नहीं रह पाया। मेरी बेटी कितनी परेशान होकर इस कमरे में अपना समय काट रही है, जो कि बरसात में चारों तरफ से टपकता है। आप खुद देखिए कि उसका बिस्तर कितना गीला है, लेकिन ये सब देखकर भी आपको कुछ भी एहसास नहीं हो रहा। सुरेश जी काफ़ी परेशान होकर बोले, जबकि आपके और दोनों बेटों ने आलीशान मकान बनवा लिया है और फिर भी यहाँ उन दोनों ने अपने कमरों में कोई सामान भी नहीं रखा है, सिर्फ ताला डाल कर रखा हुआ है। और मेरी बेटी पुराने कमरे में रह रही है जो कि बरसात में टपकता भी है। अब आखिर इसमें मैं क्या कर सकती हूँ जब वो लोग खुद ताला डालकर चाबी अपने साथ ले गए हैं। सरला जी जानबूझकर बेपरवाह होकर बोली, पापा आप प्लीज़ चुप रहिए। राधा और राहुल बोल पड़े, तुम लोग चुप रहो, आज मुझको बात करने दो। समधन जी, आपकी ही सह पर ही वो लोग ये सब कुछ कर रहे हैं, क्योंकि दोनों मोटी रकम कमाते हैं और उनकी पत्नियां भी मायके से खूब भर भर कर दहेज लाई हैं, जबकि मेरी बेटी को आपने ज़बरदस्ती अपने सीधे साधे बेटे राहुल के साथ ब्याह लिया और वो भी सौतेला। हम लोगों को जब तक वास्तविकता पता चली तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी। आपने समधी जी से कहकर ज़बरदस्ती उसको सर्राफे की दुकान से हटाकर परचून की दुकान पर बैठा दिया। बेचारा अपनी सिधाई के कारण आप लोगों का विरोध भी नहीं कर पाया और ना ही राधा को करने दिया, जबकि आपके दोनों छोटे बेटे उसी दुकान पर बैठते हैं। शायद मेरी बेटी का यही दोष है कि उसने मुझ जैसे मध्यम वर्गीय पिता के घर जन्म लिया। उसका पति और मायका दोनों ही कमज़ोर हैं, शायद इसीलिए उस पर आप अपनी ज्यादतियाँ करती हैं। सुरेश जी बोलते बोलते हांफने लगे। आज तक मैं आपकी हर ज्यादतियों को यही सोचकर सहता रहा कि चलो बेटी अपनी ससुराल में चैन की दो रोटी तो खा रही है, लेकिन आज जब मैं अचानक उससे मिलने आया और झमाझम बारिश होने लगी और उसका कमरा चारों तरफ से टपकने लगा, तब तो मुझको सचमुच आपके भेदभावपूर्ण व्यवहार पर बहुत धक्का लगा कि एक माँ कैसे अपने बच्चों के बीच भेदभाव कर सकती है। भले सौतेला ही सही, लेकिन कहता तो आपको माँ ही है। भाई साहब, आप हमारे घर के मामले में ना बोलें तभी अच्छा है। हम लोगों को अच्छी तरह पता है कि हम लोग क्या कर रहे हैं। सरला जी धमकाते हुए बोली, समधन जी, धमकी तो मुझको मत ही दीजिए, क्योंकि धमकी देना मुझको भी आता है। अगर आप सीधे सीधे मेरी बेटी के साथ न्याय नहीं करेंगी तो फिर मुझको दूसरा रास्ता अपनाना पड़ेगा, क्योंकि एक बाप चाहे जितना भी कमज़ोर हो लेकिन अपने बच्चे के लिए सारी दुनिया से लड़ जाता है। और फिर आप मुझको दोष मत दीजिएगा। अब तो सुरेश जी क्रोधित हो उठे और मेज पर मुक्का मारते हुए बोले।
सरला, मैंने तो कई बार तुमसे कहा कि बड़ी बहू को सचमुच एक छोटे से कमरे में दो दो बच्चों के साथ कितनी दिक्कत होती होगी और तुमने हर बार मेरा मुंह बंद कर दिया, लेकिन समधी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। बंटी और राजू का कमरा बिल्कुल खाली पड़ा है और उसमें तुमने ज़बरदस्ती ताला डाल रखा है। अब तो दीनदयाल जी अपनी पत्नी से चिढ़ते हुए बोले, आप तो जी चुप ही रहो, आप भी समधी जी की बातों में आने लगे। सरला जी चिड़चिड़ाते हुए बोली, सरला, अब तक तो तुम सारे फैसले मुझसे ज़बरदस्ती करवाती रही, लेकिन अब नहीं। अब मैं अपने बड़े बेटे बहू के साथ नाइंसाफ़ी नहीं कर सकता। मैं अपनी सारी प्रॉपर्टी तीनों बच्चों में बराबर बराबर बांटूंगा। राहुल तुम्हारा सौतेला बेटा है, लेकिन मेरा नहीं। दीनदयाल जी कुछ अड़िग फैसला लेते हुए बोले और उन्होंने तुरंत वकील को बुलाया। सरला जी तो बहुत ही ज़्यादा किनमिनाई, लेकिन दीनदयाल जी आज बिल्कुल भी झुकने को तैयार नहीं हुए और अपनी जायदाद के वहीं पर सुरेश जी के सामने बैठे बैठे तीन हिस्से कर दिए। राधा और राहुल को भी उनका हिस्सा सौंप दिया और आज सचमुच सुरेश जी के चेहरे पर एक खूबसूरत मुस्कान तैर गई, क्योंकि उनकी बेटी को भी सम्मान से जीवन व्यतीत करने का हक मिल गया था। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।